नमस्ते एंड वेलकम बैक. जब बहुत सारे काम पाइल्ड अप हो जाते हैं तो बड़ा मुश्किल हो जाता है ये डिसाइड करना कि कौन सा पहले करें और कौन सा बाद के लिए छोड़ दें। कहाँ से शुरू करें? एक काम शुरू कर भी देते हैं तो दूसरा काम नहीं हुआ है उसकी वजह से अड़चने आना शुरू हो जाती हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि कैसे आप एक काम को दूसरे काम से रिलेट करके काम फटाफट टाइम लिमिट में और बहुत कम एनर्जी में ख़त्म कर सकते हैं। संडे को सुबह अराउंड नौ बजे ग्रॉसरी आई और उसके बाद बारह बजे सब्जियां भी आती हैं, उसी दिन मंडी होती है, फ्रेश मिल जाती है। इसलिए अगर ये एरिया खाली नहीं रहेगा तो सब्जियां ला के कहाँ रखूँगी और कैसे क्लीन करूँगी, वो भी ड्राई होना शुरू हो जाएंगी। सो द थिंग इज, सबसे पहले मैंने सारी ग्रॉसरी को सेग्रीगेट किया, तीन कैटेगरी बनाई, रेडी टू ईट और जो हमारे दाल राइस होते हैं, ग्रेन्स होते हैं वो, एंड थर्ड कैटेगरी टॉयलेटरीज की, क्योंकि वो भी मंथली सामान के साथ ही आती हैं। पहला एक जिसमें मैं ग्रॉसरी रखती हूँ, उसका जो पुराना सामान था वो पहले बाहर निकाल लिया, नया वाला उसमें फिल कर दिया। अब कितना भी कोशिश करो कि हर बार वही प्रोसेस फॉलो होगी, ऐसा नहीं होगा, चेंजेस कुछ ना कुछ होते रहते हैं। मे बी आपने एक्स्ट्रा क्वांटिटी लाया, कोई नया सामान लाया। सेकेंड, ये बॉक्स जिसमें रेडी टू ईट सामान रहता है। फॉर एग्जांपल, अगर मैंने कुछ नूडल्स लाए, इंस्टेंट है या डेट्स है, तो वो रेडी टू ईट में आएगा। लेकिन अगर मान लीजिए मैंने पोहे लाए तो वो ग्रॉसरी में मैं काउंट कर लेती हूँ, मतलब जिसमें टाइम लगना है वो ग्रॉसरी, और जो ऐसे कम टाइम में हो जाता है वो रेडी टू ईट। बड़े पैकेट में कभी भी बॉक्सेस में नहीं रखती, इनको एज इट इज़ रख देते हैं। बड़े पैकेट में रख के पूरा स्पेस भी लेंगे तो क्या मतलब है। उसके बाद यहाँ पे जब मैंने सामान निकाला था पुराना वाला, उनकी फिलिंग भी मैं इमीडिएटली कर देती हूँ। पैकेट ऐसे रखेंगे, रखे रहेंगे तो अगेन अजीब सा दिखेगा, ऐसा लगेगा क्लटर्ड है। फिलिंग के लिए भी यहाँ पे मैं एक हार्ड बोर्ड का आ, पेपर पहले से रेडी रखती हूँ एक जिप लॉक के अंदर। इसे होता ये है कि मुझे एवरी टाइम फिलिंग के लिए बाहर जाके ढूंढना नहीं पड़ता। पॉलीथीन के अंदर रहता है तो डस्ट और इंसेक्ट से प्रोटेक्टेड रहता है। और सबसे ज़्यादा ना कि एक रूटीन मुझे पता है कि हाँ, यहाँ से मुझे पेपर निकालना है, यहाँ से ग्रॉसरी निकालना है और फिल कर देना है। ये बात छोटी लगती है बट इसको सच में डेवलप करने में मुझे दो या तीन साल लग गए। Now it is a perfect way कि अब मुझे उतना स्ट्रगल नहीं करना पड़ता और ना तो डर लगता है कि अरे अब ग्रॉसरी ऑर्गेनाइज करनी है। आपको क्वांटिटी तो पता होगी कि कौन सी ज़्यादा लानी है, कौन सी कम लानी है।
एक चीज़ आप ज़रूर और ऐड कर लीजिए उसमें कि सीज़न वाइज देखिए कि कौन सी चीज़ें सस्ती मिलती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल तुअर दाल किस महीने में आती है, गार्लिक किस महीने में उनका प्रोडक्शन होता है, तो उस समय उनके रेट कम होते हैं। तो अगर आप स्टोर कर सकते हैं तो it is well and good. बहुत सारी चीज़ें तो मैं अपने घर से लेके आती हूँ, ऑर्गेनिक मिल जाता है, बट इन चीज़ों का भी ध्यान रखने से काफ़ी ज़्यादा बजट में कटौती हो जाती है। नाउ इन जो पैकेट को मैंने निकाला है, इनके पुराने पैकेट खाली हो चुके हैं, तो उनको रिप्लेस करके इनको उस जगह पे रख दूंगी। नाउ अगेन जो पेंट्री एरिया है उसको मैं एवरी वीक क्लीन करती हूँ, तो इस समय मुझे क्लीन नहीं करना पड़ा, क्वाइट क्लीन है। चीज़ों को जगह पे रख देने से ना दिल को तसल्ली रह जाती है। जो पैकेट अभी यूज़ होने वाले हैं उनको मैंने सामने की तरफ रख दिया कि बार बार सामान लग निकाल के मुझे ढूंढना ना पड़े। रूटीन जो है और जो एक मेथड है वो हर बार चेंज होगी, कोई भी चीज़ ना दुनिया में कांस्टेंट नहीं है। तो अगर आप सोचो कि एक बार मैंने ये जगह फिक्स कर दी और यहाँ पे यही चीज़ रखूँगी तो शायद ऐसा पॉसिबल नहीं होता, चेंज होता ही रहता है। आते हैं थर्ड कैटेगरी में, ये टॉयलेटरीज। तो ये सारा सामान एक बास्केट में या पॉलीथीन में, बैग में भर के आप लेके जाइए। कई बार ऐसा होता है कि हम हाथ में ही लेके जाते हैं, क्यों पता नहीं, बट कहीं गिर गया तो एक बार ही ऐसा हुआ था, फेस वॉश का पैकेट मेरे से गिर गया और फेस वॉश का कैप टूट गया। ना अब उसको करूँ क्या, मुझे दूसरा पैकेट ढूंढना पड़ा। ये चीज़ों को ले जाके मैं सीधे स्टोर में डंप नहीं करती। चीज़ें जो रिप्लेस करनी है तो मैं इमीडिएट कर देती हूँ। जैसे टूथपेस्ट तो अभी इनफ क्वांटिटी में है, लेकिन यहाँ के टूथब्रश ख़राब हो चुके थे, मैं नया लेके आई थी, ऑफ़र में थे, चार लेके आई हूँ। बट सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है ना कि यहाँ इनकी जो पैकेजिंग है वो सबसे अच्छी थी कि आप इंडिविजुअल टूथब्रश निकाल सकते हो, बाकी के लॉक रहेंगे। और मैं एक पर्टिकुलर टाइप के ही ब्रश यूज़ करती हूँ, बार बार चेंज करना पता नहीं कि मुझे कंफर्टेबल नहीं लगता, और कलर भी वैसे, ताकि कंफ्यूजन ना हो दूसरे का, ऐसे कंफ्यूजन हो गया कि अरे ग्रीन कलर का मेरा ब्रश है, पता चला मैंने बेटे का यूज़ कर लिया। तो इसीलिए मैं वो कलर भी फिक्स रखती हूँ, जैसे मेरा पिंक कलर का है, बेटे का ब्लू कलर का है, हस्बैंड का ग्रीन कलर का है, दैट वे। फेस वॉश मैं ओरिफ्लेम का यूज़ करती थी, ग्रीन टी वाला है, बट मेरे बेटा के अभी एज बढ़ रही है तो ऑब्वियसली पिंपल्स आते हैं, तो मैंने एक नया फेस वॉश ट्राई किया है। छोटा सा पैकेट लाई हूँ तो इसको सामने ही रखूँगी ताकि वो रेगुलरली यूज़ कर सके। रेगुलरली यूज़ से ज़्यादा ना फीडबैक पता चल जाए कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं। Coming to the second bathroom, यहाँ पे मैंने हस्बैंड का टूथब्रश देखा, इट इज़ लाइक वर्किंग है, ख़राब नहीं हुआ है। टूथपेस्ट भी इनफ था, बट हेयर ऑयल थोड़ा सा बचा हुआ है, तो अब ये नया पैकेट यहाँ रखने का कोई मतलब नहीं था।
जितनी चीज़ें चेंज करनी होती है मैं इमीडिएट कर देती हूँ तो बाद के लिए ये काम छूटता नहीं है। टेक वन मोर एग्जाम्पल, जब मैं ये सामान रख रही थी तो मैंने देखा कि यहाँ पे बेसिन थोड़ा सा गंदा पड़ा हुआ है, तो I thought of cleaning it. यहाँ नीचे एक ड्रॉ रहता है पुल आउट, जिस पे मैं सारा सामान स्टॉक करती हूँ। अगेन वहाँ पे सामान रखने से पहले पिछला अगर कुछ पड़ा है, take the example of soap, hand wash, जो भी, वो सारी चीज़ें मैं बाहर निकाल देती हूँ। यहाँ पे सामान रखने के साथ साथ उनकी फिलिंग भी, जैसे यहाँ पे मुझे एयर फ्रेशनर लगाना था, हैंड वॉश ख़त्म हो गया था तो वो करना था। आई कीप एक्सपेरिमेंटिंग, एक्सपेरिमेंट करती हूँ, लेकिन इस तरह से कि पॉकेट पे बहुत बर्डन ना आए। हमेशा छोटे सैशे लेके आइए। अगर आपको लगता है कि हाँ ये वर्क कर रहे हैं तो आप उनके बड़े पैकेट ला सकते हैं। जैसे मैंने अभी फोर टूथब्रश लाया था क्योंकि मुझे पता है कि उनकी क्वालिटी अच्छी है। एयर फ्रेशनर मैं एक रेगुलर टाइप का यूज़ करती हूँ, बस उनके फ्रेगनेंस चेंज करती रहती हूँ। एयर फ्रेशनर भी कहाँ लगाना है वो भी एक्सपीरियंस से आता है। मोस्टली अगर आप विंडो के पास लगाएंगे जहाँ से एयर आती है तो उनकी खुशबू ज़्यादा अच्छे से फैलती है। हाँ, उनकी लाइफ थोड़ी सी कम हो सकती है कि मे बी थर्टी डेज़ चलते हैं तो ट्वेंटी फाइव डेज़ चले, बट वर्क प्रॉपर करते हैं। हैंड वॉश ख़त्म हो गया था तो मैं इमीडिएट फिल करती हूँ। अगेन मैंने एक सस्ता वर्जन लेके आया है, देखते हैं काम करता है कि नहीं, इसीलिए मैं एक लेके आई हूँ। काम किया तो अगली बार और लेके आ जाऊँगी। उसमें मेथड लिखी हुई थी तो मैंने वही प्रोसेस फॉलो की है। मतलब कुल मिला के देखिए, मैं इतना जो भी आपको बता रही हूँ, सीक्वेंस ये है कि मैंने स्टार्ट किया था ग्रॉसरी ऑर्गेनाइजिंग से, वहाँ का काम भी हो गया। आते आते दोनों वॉशरूम के जो काम पेंडिंग थे वो भी हो गए। तो अगर आप काम को रिलेट करेंगे ना, फ्लो में करेंगे तो एनर्जी बहुत कम लगती है और आपको स्ट्रेस भी नहीं आता। सबसे ज़्यादा दिमाग में बोझ नहीं रहता कि अरे उस कमरे में ना हैंड वॉश ख़त्म है तो वो रखना है, आपको अलग से आना नहीं पड़ेगा। बताया था कि यहाँ पे थोड़ा बेसिन गंदा था तो मैंने उसी समय पैरेलली क्लीन कर दिया। वॉल में भी थोड़े बहुत दाग थे तो I just clean it and wipe it. जब आप वॉशरूम में हैं ही तो काम करने में उतना टाइम नहीं लगेगा, लेकिन आप जाओगे, सोचोगे, सामान इकट्ठा करोगे, वापस आओगे तो डेफिनेटली टाइम लगने वाला है। प्रोसेस से स्टेप बाय स्टेप करने से काम होता जाता है और हर रोज़ जब आप नई चीज़ें करोगे ना तो अगली बार आपको पिछली बार से भले एक मिनट का टाइम कम लगे बट लगेगा ज़रूर। हर बार ज़रूरी नहीं है कि आप मार्केट से स्क्रबर और ये सब लेके आओ, कई चीज़ें हमारी घर की ही होती है ना, उसी से काम चल जाता है। हाँ, लेकिन अगर आप अपना बजट अनलिमिटेड रख दोगे कि ठीक है जो भी दिखा वो ख़रीद लो, ये मार्केट में नया स्क्रबर आया है ये ख़रीद लो, अरे ये नया फेस वॉश है ये ख़रीद लो, तो कभी भी क्रिएटिविटी नहीं बढ़ती। जब कांस्टेंट होता है तभी आपकी सोच जो है ना वो आगे बढ़ती है। And that is the reason मैं मोस्ट ऑफ द टाइम चीज़ों को ख़रीदने से कतराती हूँ ताकि मेरी क्रिएटिविटी बनती रहे।
आते हैं नेक्स्ट सेक्शन में। यहाँ पे दो चीज़ें हैं, व्हीट एंड राइस। तो व्हीट को मैं टंकी में रखती हूँ, बट द थिंग इज़ कि इसमें ऑलरेडी राइस है। अब उसके साथ मैं मिक्स कर दूंगी तो कीड़े जल्दी लग जाएंगे। तो अगेन मुझे इसको चेंज करना पड़ा। गेहूं को तो अभी पिसवाना है, मैंने साइड कर दिया, बट राइस के लिए मैंने इसको सामने ही रखा है। दो या तीन दिन की बात है, वो ख़त्म हो जाएगा, फिलिंग करनी है, फिर से दोबारा कौन इतनी मेहनत करेगा। That is why I just kept in the front. चीज़ों को वापस रखना मेरे लिए ना सबसे बड़ी चीज़ है कि अगली बार मैं अगर ड्रॉर खोलूँ, मैं स्पून ढूंढ रही हूँ तो मुझे स्पून सामने मिलना चाहिए, उसमें मैं कंप्रोमाइज़ नहीं करती। तो बस ये हो गया। अब टाइम आ रहा है पेट पूजा का। मैंने बताया मैं अपना काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखती हूँ इन टर्म्स ऑफ खाने में। हो सकता है लुक में उतना ना करूँ, बट हेल्थ वाइज डेफिनेटली। सुबह कुछ ब्रेकफास्ट बना था, मैंने किया भी था। ऑलमोस्ट अभी ग्यारह बज रहे हैं, मुझे फिर से भूख लग गई। खाना बनने में अभी थोड़ा टाइम है, तो जो ब्रेकफास्ट का बनाया था वो बचा हुआ था, plus fruit and a glass of water. I just took it और मैंने सोचा कि मेरा बेटा पढ़ाई कर रहा है तो उसी के साथ बैठ जाती हूँ, अगर उसको कुछ डाउट भी होगा तो वो भी मुझे बता देगा। बस अब सब्जियाँ भी आ ही गई हैं, तो अगला ये सब्जियों को ऑर्गेनाइजेशन में लेना है, तो उसके पहले थोड़ा सा रिलैक्स कर लिया जाए। तो I just do chit chat, बेटे से भी पूछ लेती हूँ कि क्या पढ़ाई चल रहा है, कुछ डाउट है तो उसी से मैं बता देती हूँ। कुल मिला के ना मुझे बोझ बिल्कुल पसंद नहीं है। काम करना तो पसंद है, लेकिन उसको बोझ बना के नहीं, हंसी खुशी से। पतिदेव भी आ गए तो उनसे भी मैं थोड़ा बहुत चिट चैट कर लेती हूँ, पूछ लेती हूँ कि आज क्या महंगा मिला, क्या सस्ता था, क्या अच्छा था, क्या नए लाए, मतलब जैसा ऐसी। नाउ अब आते हैं इन सब्जियों में। अब आप बोल रहे होगे कि इतना टाइम है किसके पास? सभी के पास होता है, क्योंकि हम ना Multitasking में एक्सपर्ट होते हैं। जैसे यहाँ पे मेरे पास जो इतना इत्मीनान से काम कर रही हूँ ना कि आराम से साथ चादर बिछाया, फिर सब्जियाँ सेग्रीगेट करूँगी। जब आप मार्केट से लाते हो ना तो वो अलग-अलग पैकेट में नहीं देते हैं, वो एक ही बैग में सब उलट देते हैं, है ना। तो उस चीज़ों को आपको सेग्रीगेट करना पड़ेगा। यहाँ पे एक और टिप है कि जब आप सब्जियाँ लेके आओ तो आप चाहो तो छोटे-छोटे बैग ले सकते हो जिसमें आप सेपरेट उनको डलवा सकते हो। I try to do that, लेकिन मेरे हस्बैंड ना हर बार भूल जाते हैं और बोलते हैं अरे कौन अलग-अलग डलवाए। तो इनको सेग्रीगेट करना पड़ता है मुझे अलग से। कभी भी बैग को एकदम उल्टा मत कीजिए, एकदम उल्टा कर देंगे तो सब्जियां ऐसे ज़मीन पे गिरेगी, धक्का लगेगा तो उनके ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो मैं बैठे-बैठे ही उनको सेग्रीगेट कर लेती हूँ, यहाँ पे प्याज, यहाँ पे आलू, यहाँ पे टमाटर, सो ऑन सो फोर्थ। और ये इतना टाइम मेरे पास इसलिए है कि मैं पैरेलली कुकिंग भी कर रही थी, क्योंकि खाना क्या मेरे यहाँ टाइम एकदम फिक्स है, मंडे टू फ्राइडे इलेवन थर्टी और सैटरडे संडे वन थर्टी। तो पैरेलली कुकिंग भी करती जाती हूँ। शाम के लिए आज कुछ स्पेशल बनेगा तो उसकी भी तैयारी करते जाती हूँ। कटलेट बना रही थी तो उसके लिए पोटैटो बॉयल करना है, तो शाम को फिर से मैं बॉयल करूँ, फिर से अलग टाइम लगे। अभी कुकर गर्म ही था तो उसी में मैंने फिर से वो चीज़ें डाल दी। टाइम भी बच जाएगा, किचन में हूँ तो बार बार मुझे गैस धीमा चालू करने के लिए आना नहीं पड़ेगा।
आपके ना चॉइस के ऊपर है। जब हम कोई खुशी मन से करते हैं ना तो बहुत अच्छे से हो जाता है, और बोझ समझ के करते हैं या किसी के भरोसे बैठे रहते हैं तो जस्ट फॉरगेट इट। अब देखिए एक और कनेक्टिविटी, सब्ज़ी मैंने सेग्रीगेट कर ली, अब उन्हें वॉश करके डालना था फ्रिज में। लेकिन हमारा इंडियन किचन बेसिन में दो चार बर्तन ना पड़े हों ऐसा तो कभी होगा नहीं। तो यहाँ मुझे सब्जियाँ धोनी थी तो इसी समय मैं बेसिन क्लीन कर दिया, जो बर्तन पड़े थे उसको क्लीन कर दिया। इसके पहले ग्रॉसरी फिल की थी तो जो उसके डब्बे वगैरह थे उनको भी मैंने क्लीन कर दिया। सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं। अगर इसको मैं एक एक काम को लेती ना तो सच बताऊँ सुबह से शाम हो जानी थी, लेकिन काम ख़त्म नहीं होता। इसकी भी प्रोसेस मैंने आपके साथ शेयर की है कि कैसे मैं एक बकेट और एक टब यूज़ करती हूँ। बकेट में सारी सब्जियाँ बैच बाय बैच डालती हूँ, एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच नमक डाला और दस मिनट के लिए छोड़ती हूँ। और उसके बीच में जो ये दस मिनट का गैप है, या तो मैं कुकिंग का कोई काम ख़त्म कर लूँ या धनिया या मिर्ची को साफ़ करने में लगा दूँ। सारी सब्जियाँ हो गई हैं तो बस ऑलमोस्ट इलेवन थर्टी ट्वेल्व ओ क्लॉक हो रहे हैं, सारा काम हो चुका है। होप सो आप कुछ ना कुछ इस वीडियो से ज़रूर सीखे होंगे। मिलती हूँ अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक के लिए take care and bye bye.